pm kisan योजना के अंदर एक छोटी सी गलती एक बड़ी समस्या को जन्म दे चुकी है दोस्तों, एक छोटी सी अपडेट। और ये अपडेट pm kisan योजना के अंदर ऑफिशियल अपडेट आया हुआ था। आज से लगभग दो से तीन महीने पहले ये अपडेट आया हुआ था। एक न्यू ऑप्शन pm kisan योजना वेबसाइट के अंदर लॉन्च कर दिया गया था। एक लास्ट में ऑप्शन आपको मिलता है voluntary surrender of PM kisan benefit. इसमें कई किसानों ने रजिस्ट्रेशन कर दिया, बहकावे में आके किया या फिर अनजाने में किया, लेकिन कई किसानों ने इसमें रजिस्ट्रेशन कर दिए हैं, जो कि एक बड़ी समस्या बन चुका है दोस्तों। इसको समझे बुझे बिना काफ़ी किसानों ने इसमें रजिस्ट्रेशन कर दिए हैं। दोस्तों अब इसमें क्या होगा, इसका क्या समाधान है, इसके लिए मैं आपके लिए ये वीडियो लेके आया हूँ। यदि आप रजिस्ट्रेशन नहीं भी किए हैं फिर भी आपके लिए ये समझना बहुत ही जरूरी है दोस्तों, ये है क्या, इससे आपको क्या नुकसान हो सकता है यदि आप इसमें रजिस्ट्रेशन करते हैं तो। ये आपके लिए नहीं है दोस्तों। यदि आप pm kisan योजना का लाभुक है और आप सच में किसान हैं तो ये रजिस्ट्रेशन आपके लिए नहीं है, इसको आपको समझना होगा। काफ़ी किसान ये भ्रमित थे कि इसमें तुरंत रजिस्ट्रेशन करना है। काफ़ी यूट्यूबर भाई जो है इसमें रजिस्ट्रेशन करने के संबंध में वीडियो बना दिए थे, तो ये भी गलती नहीं करना है दोस्तों। यदि आप कोई यूट्यूबर है और आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो आपको ये गलती नहीं करना है। कोई भी सर्विस को यदि आप बताते हैं तो आपको पहले समझना पड़ेगा कि ये क्या आप बता रहे हैं। कोई भी चीज़ें बताने से पहले आपको समझना पड़ेगा कि उससे क्या नुकसान होगा। दोस्तों आज से एक महीने पहले मैंने एक वीडियो डाला था pm kisan योजना को लेकर, एक खतरनाक अपडेट के बारे में मैंने एक वीडियो पोस्ट की थी और ये वीडियो में मैंने बताने का प्रयास किया था कि ये जो लास्ट सर्विस जो अपडेट किया गया है pm kisan योजना का ऑफिशियल वेबसाइट के अंदर, ये एक बड़ी समस्या उत्पन्न कर रही है। काफ़ी किसानों ने बिना समझे बुझे इसमें रजिस्ट्रेशन कर दिए। तो सबसे पहले आपको समझना चाहिए दोस्तों, यदि आप हमारे सब्सक्राइबर हैं या फिर यदि नहीं भी हैं और आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो सबसे पहले तो आपको चैनल को Subscribe कर लेना चाहिए, क्योंकि आपको इस चैनल पे एक भी गलत Information आज तक मैंने प्रोवाइड किया ही नहीं। हमारा चैनल अभी तक मोनेटाइज नहीं हुआ है दोस्तों, लेकिन मैं सभी का हेल्प करता हूँ। जितना भी कमेंट हमारे पास आता है, हमारे वीडियो में जो भी क्वेश्चन आता है, सबका मैं आंसर लगातार देने का प्रयास करता हूँ। यदि आपके पास ऐसा कोई भी समस्या आ रहा है तो आप हमेशा हमें कमेंट कीजिए, हमारे वीडियो में कमेंट कीजिए। आप हमें व्हाट्सअप से भी चैटिंग कर सकते हैं, जो कि आपको नंबर स्क्रीन पर दिख रहा होगा। आप इसमें डायरेक्ट डीएम कर सकते हैं, आप हमें कमेंट कर सकते हैं वीडियो के अंदर, आप टेलीग्राम के अंदर आप कमेंट कर सकते हैं, सवाल पूछ सकते हैं। आपके लिए मैंने एक ग्रुप बना दिया है दोस्तों, एक मैंने चैनल बना दिया है Kishor Digital World के नाम से। आप टेलीग्राम चैनल में सर्च करेंगे तो वहाँ पे आपको एक चैनल मिलेगा, वहाँ से आप कोई भी क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। सभी प्रकार का अपडेट को मैं उसी चैनल के माध्यम से पोस्ट करता हूँ ताकि आपका प्रॉफिट हो सके। आप हर चीज़, हर सरकारी स्कीम, हर CSC से रिलेटेड स्कीम से हमेशा अलर्ट रह सके। हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपका भाई रेडी रहता है दोस्तों। तो आपको थोड़ा सा आगे बढ़ना है, कोई भी गलती मत करिए, थोड़ा सा समझिए बूझिए। सरकारी चीज़ें बहुत ही कठिन से मिलती है। आज के ज़माने में इतना करप्शन का टाइम चल रहा है दोस्तों, यदि आप कोई भी सरकारी स्कीम का लाभ लेना चाहते हैं तो आपको सरकारी ऑफिस का चक्कर लगाना पड़ता है। आप 100% लाभुक होने के हकदार हैं, फिर भी आपको सरकारी ऑफिसर से रिक्वेस्ट करना पड़ता है। ये अपडेट सिर्फ रिकवरी के लिए लाया गया है दोस्तों। यदि आप pm kisan योजना का लाभुक नहीं बनना चाहते हैं, यदि आप मिस्टेक से बन गए हैं और आप रिकवरी करना चाहते हैं, या फिर आप अभी से कोई सर्विसमैन बन गए हैं, या फिर आप टैक्स प्लेयर बन गए, या फिर pm kisan योजना का जो क्राइटेरिया होता है उसके अंतर्गत अब नहीं आ रहे हैं, पहले आते थे पहले आते थे आपने pm kisan योजना का लाभ लेते थे, लेकिन अभी यदि आप नहीं आ रहे हैं तो आपको इसमें रजिस्ट्रेशन करना है। यदि आप pm kisan योजना का लाभ लेना चाहते हैं, ले रहे हैं, तो आपको इसमें रजिस्ट्रेशन किसी भी हाल में नहीं करना है। आप इसमें देख सकते हैं साफ साफ इसमें मेंशन किया हुआ रहता है कि यदि आप इसमें रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आप pm kisan योजना का लाभुक नहीं रहेंगे, आपका pm kisan का जो बेनिफिट आपको मिलता है वो तुरंत स्टॉप कर दिया जाएगा और आप फ्यूचर में कभी भी रजिस्ट्रेशन pm kisan योजना के अंतर्गत नहीं कर पाएंगे। ये मेंशन यहाँ पे साफ साफ किया गया है दोस्तों। यदि आप कोई भी फॉर्म को आप ऑफलाइन भरते हैं तो उसको एडिट करने का, उसको चेंज करने का, फॉर्म को बदलने के सारा ऑप्शन आपको मिलता है, लेकिन यदि आप कोई भी फॉर्म को Online भरते हैं तो वो ऑप्शन आपको नहीं मिलता है। देख सकते हैं ये वीडियो आज से मैंने एक महीने पहले मैंने पोस्ट किया था, इसमें सारा डिटेल सारा डिटेल मैंने बताया है, जो कि आई बटन में भी आपको लिंक मिल गया होगा। मैंने सारा डिटेल इसमें बताने का प्रयास किया है कि आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या ये आपके लिए है या आपके लिए नहीं है, ये अपडेट किसके लिए, इसमें रजिस्ट्रेशन किनको करना है, डिटेल से मैंने बताया है इस वीडियो के अंदर। यदि आप नहीं देखें तो देख लीजिए जाके। और इसमें कुछ भाई का कॉमेंट आया हुआ है, यहाँ पे कुछ भाई के साथ ये प्रॉब्लम आया है जो यहाँ पे वीडियो के नीचे कॉमेंट किए हैं। इस वीडियो के नीचे एक भाई है, एस के नाम से है यहाँ पे, जिन्होंने कमेंट किया है कि कैसे सही होगा सर, एक वीडियो बना दीजिए प्लीज़। तो दोस्तों यदि आपने ये गलती कर दी है, आपने इसमें रजिस्ट्रेशन कर दी है, आप इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिए, आपको इस वीडियो में समाधान भी बताने का हंड्रेड परसेंट मैं प्रयास करूंगा कि कैसे आपको क्या करना है, सारा चीज़ आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेंगे। और कई भाई ने इसमें कॉमेंट किए हैं, जैसे कि राज भाई के ओर से भी इसमें कॉमेंट आया कि गलती से हो गया है, अब क्या करें। एंड यहाँ पे एस के भाई के द्वारा फिर से यहाँ पे एक कॉमेंट आया, मैंने इसमें रिप्लाई भी किया हुआ है। एंड यहाँ पे एक राज भाई की ओर से फिर से कमेंट आया है कि मैंने भी कर दिया है गलती से, अभी क्या करूं प्लीज बताओ। तो भाई आप लोगों को मैं बता दूं कि यदि आपने ये कर दिया तो आपको इससे पहले आपको सोचना चाहिए कि क्या आपको करना है क्या नहीं करना है। यदि आपको नहीं पता तो आप हमसे पूछ लेते या फिर आप वीडियो देख लेते, इससे रिलेटेड वीडियो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे YouTube में। लेकिन प्रॉब्लम ये है कई यूट्यूबर जो है वीडियोज में व्यू को लाने के लिए जो मन में आता है वही वीडियो बना देते हैं, बिना सोचे समझे, बिना इन्फॉर्मेटिव वीडियो को डाल देते हैं YouTube पे। उससे क्या नुकसान हो रहा है, क्या लाभ हो रहा है, उससे कोई लेना देना नहीं है। तो आपको ये सेलेक्ट करना है दोस्तों कि आपके लिए कौन सा चैनल सही है, आपको कौन सा चैनल के माध्यम से सही जानकारी मिलती है, बस उसी चैनल को आपको फॉलो करना है। उसी चैनल के माध्यम से आपको जो भी Information मिलता है उसको आपको फॉलो करना है। आप हमारे वीडियो को देख सकते हैं, आपको एक भी वीडियो ऐसा नहीं मिलेंगे जिसमें आपका नुकसान होता हो। हाँ, ये मैं मान सकता हूँ कि आपको मैं शौचालय से रिलेटेड Online करने के लिए बता रहा हूँ, सुखाड़ से रिलेटेड Online करने के लिए बता रहा हूँ, हो सकता है कि उसमें आपको लाभ ना मिले। कारण ये होता है दोस्तों कि आपने फॉर्म भरा, भरने के बाद आपका फॉर्म जब तक अप्रूवल नहीं मिलेगी तब तक आपको उस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। तो जब तक आपका फॉर्म अप्रूवल नहीं होती है तब तक आप लाभ नहीं ले पाते हैं, लेकिन आपको नुकसान भी नहीं होगा दोस्तों। योजनाएं जो होता है सरकारी ऑफिस के ऊपर निर्भर करता है, आपके क्राइटेरिया के ऊपर निर्भर करता है कि आप उस क्राइटेरिया को फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो जानना शुरू करते हैं कि यदि आपसे ये प्रॉब्लम हो चुका है, आपसे ये गलती हो चुकी है, तो अब क्या करना चाहिए। हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका भाई Kishore, welcome to Kishor digital world. दोस्तों चैनल पर पहली बार है तो प्लीज Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि CSC और सरकारी स्कीम से रिलेटेड वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए देर ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हुए जानना शुरू करते हैं कि यदि आपसे ये गलती हो चुका है, यदि आपने सरेंडर से रिलेटेड फॉर्म को भर दिया है, Online आपने कर दिया है इससे रिलेटेड, तो अब आपको क्या करना चाहिए। दोस्तों यदि आपसे ये गलती हो चुका है, यदि आप स्टेटस यदि चेक कर पा रहे हैं तो सबसे पहले आप स्टेटस चेक कीजिए। यदि आप स्टेटस को चेक नहीं कर पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, सिंपली आप एक एप्लीकेशन को लिखिए। उसमें एप्लीकेशन को आपको सीओ साहब के नाम पे लिखना है, सर्कल ऑफिसर जो कि आपको ब्लॉक में मिल जाएंगे, उनके नाम पे एप्लीकेशन लिखना है। सेवा में श्रीमान अंचल अधिकारी महोदय, विषय में आपको लिखना है कि गलती से pm kisan योजना को मैंने सरेंडर कर दिया, जिसको जिस रिक्वेस्ट को वापस लेने के संबंध में वहां से सविनय निवेदन यह है कि हमारे गलती के वजह से मैंने कुछ मिस्टेक कर दिया है। pm kisan योजना का सरेंडर के लिए मैंने फॉर्म को भर दिया, जो कि एक गलती है सर, तो हमारा जो रिक्वेस्ट है Online रिक्वेस्ट को Reject किया जाए। तो इस तरह से आप एक एप्लीकेशन को तैयार करेंगे, आप सारा डिटेल उसमें ऐड करेंगे, अपना डिटेल उसमें ऐड करेंगे, आधार कार्ड को उसमें ऐड करेंगे। यदि आपका स्टेटस उसमें दिख रहा है तो वो भी आप जेरोक्स करके उस फॉर्म के अंदर अटैच कर देंगे और ये सारा फॉर्म को आप प्रधान के माध्यम से साइन करा के, मुखिया के माध्यम से साइन करा के और आपको अंचल अधिकारी के पास जमा कर देना है। वहां से क्या होगा दोस्तों, जैसे आपने Online फॉर्म को सरेंडर के लिए यहाँ से आपने सबमिट किया तो सबसे पहले अंचल कार्यालय के माध्यम से यानी सर्कल ऑफिसर के पास ये फॉर्म जाएंगे, Online फॉर्म। वहां से जैसे अप्रूव हो जाती है तब आपका pm kisan योजना का पैसे आना बंद होगा, स्टॉप हो जाएगा। लेकिन यदि वो Reject कर देते हैं तो आपको pm kisan योजना का लाभ मिलना जारी रहेगा। दोस्तों आप pm kisan का सरेंडर के लिए जो Online किए हैं वो Reject करना बहुत ही जरूरी है। तो सबसे पहले आप एप्लीकेशन दीजिए सीओ साहब के यहाँ, सर्कल ऑफिसर के यहाँ, वहाँ से आप Reject कराइए। जैसे Reject हो जाता है आप टेंशन फ्री हो जाएंगे, आपका कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।